पॉजिटिव माइंड है, वो हमेशा ड्रॉ की तरफ नहीं जाते, जीतने की तरफ जाते हैं और मौका बिल्कुल देंगे इंग्लैंड टीम को आउट करने का। तीसरा दिन टेस्ट मैच का और बड़ी ज़बरदस्त बैटिंग की है। थर्टी सिक्स फोर फोर थे, लग रहा था कि इंग्लैंड टीम डीप ट्रबल में है, लेकिन क्या ज़बरदस्त पार्टनरशिप लगाई है बेन स्टोक्स ने और जॉनी Bairstow ने, और अच्छी क्रिकेट खेल ली। ऑलमोस्ट एक सौ अट्ठाईस सताईस रन की पार्टनरशिप लगी, जिसकी वजह से टू फिफ्टी एट रन बने हैं। डे ख़त्म हुआ तो सात विकेटें आउट हुई हैं और जॉनी Bairstow अभी खेल रहा है एक सौ तीन रन पे, लेकिन कमाल की पार्टनरशिप लगी है। लकी रहा बेन स्टोक्स, जैसे विकेट को टच होके बॉल गया, बेल्स गिरनी चाहिए थी, लेकिन ऐसा हमने फर्स्ट टाइम ही देखा कि ऐसा बॉल टच हुआ हो फास्ट बॉलर्स का और बेल्स ना गिरी हो। स्पिनर्स का लगता है तो बेल्स नहीं गिरती, लेकिन यह है कि बड़ी पॉजिटिव क्रिकेट खेले हैं दोनों, अच्छी पार्टनरशिप लगी है। खुशी की बात यह है कि जो रूट ने रन्स नहीं किए तो बेन स्टोक्स ने रन्स कर दिए हैं। बेन स्टोक्स काफ़ी देर के बाद फॉर्म में लगा और अच्छी बैटिंग की है उसने, पॉजिटिव बैटिंग की है। आउट तो हो गया नीदरलैंड से, लेकिन यह है कि जो पार्टनरशिप चाहिए थी इंग्लैंड टीम को वो लगाई है। लेकिन क्रेडिट जॉनी Bairstow को देना चाहिए, जैसे उसने पॉजिटिव क्रिकेट खेली है। आ, मुश्किल हो रही थी बैट्समैनों को रन्स करते हुए, पहले तीन टेस्ट मैचेस में देखे सिवाय जो रूट के किसी ने रन्स नहीं किए, तो एक अच्छा पॉजिटिव उसने माइंड रखा और पॉजिटिव क्रिकेट खेली। माना जाता है वाइट बॉल क्रिकेट में जैसे वो खेलता है वही समझ के वो खेला, बैट बॉल को उसने यूटिलाइज किया और अपनी गेम खेला। एक सौ अठतीस बॉलों पे उसने सेंचुरी की है, तो बड़ी ज़बरदस्त बैटिंग की है। और दूसरी सेंचुरी हुई है पहले टेस्ट मैच में, जैसे ट्रेविस हेड ने बैटिंग की थी पॉजिटिव माइंड के साथ, उसने हंड्रेड किया था, अपनी टीम को मुश्किल से निकाला। तो ये भी टेस्ट मैच मैं समझता हूँ कि अपनी टीम को मुश्किल से निकाला, एक अच्छा टोटल बनाया, बना के दिया, फॉलो ऑन से बचाया। और उसके बाद देखें कि बैटिंग कर रहा अभी लंबा रन्स, पहले पहला हंड्रेड हुआ इस टेस्ट मैच में इंग्लैंड टीम की तरफ से, तो ये अच्छी चीज़ है। लेकिन जैसे पहले चार बैट्समैन हैं जैसे आउट हुए हैं हसीब हमीद, फिर आप देखें जैक क्रॉली कितना खुला उसने ड्राइव मारा, चांस भी मिला उसको, कल नो बॉल हो गया था। लेकिन जब कम बैक कर रहे होते हैं तो रन्स करना बड़ा ज़रूरी होता है, विकेट पर टाइम स्पेंड करना बड़ा ज़रूरी होता है, कंडीशन को असेस करते हैं, ठीक है। शॉट्स बहुत ज़्यादा है लेकिन थोड़ा कंट्रोल करना पड़ता है, टेस्ट मैच की तरह बैटिंग करनी पड़ती है। जब आप कम बैक कर रहे हो, अपनी जगह बना रहे हो, तो टाइम लेना पड़ता है। हमारे सामने के राहुल कितनी स्ट्रगल की है, मौका मिला अपने वाइट बॉल का स्पेशलिस्ट आप कहते हैं, हम लोग कहते हैं, देखते भी हैं, टी ट्वेंटी में हंड्रेड किए हुए, वनडे में किए हुए, लेकिन उसने अपने टेस्ट मैच की तरह अपनी बैटिंग को डेवलप किया है, खेला टेस्ट मैच की तरह, शॉट्स उसने कम किए हैं, तो वो देखें इस वो मुश्किल टाइम से निकला, फिर आप देखें रन्स कितने खुले करा। अब जैक क्रॉली को मेरे ख्याल से इसकी बैटिंग देखनी चाहिए कि कैसे उसने अपने आप को डेवलप किया है, कैसे रन्स किए हैं, कैसे स्टे करता है, उसके मुताबिक अपने आप को डेवलप करना पड़ेगा। अच्छा प्लेयर है, अच्छा बैट्समैन है, जब खेल रहा है लंबे रन्स करता है। मुझे याद है जब पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उसने रन्स किए थे तो मज़ा आया था देखने का, और शॉट जैसे उसने खेले हैं, यासिर को खेला, शाहीन को खेला, तो मज़ा आया देखने का। वैसी बैटिंग उसी सूरत करेगा जब टाइम स्पेंड करेगा। तो ये चीज़ अब इंग्लैंड टीम को देखना पड़ेगा। सात आउट है, 258 रन्स बने हैं, जितने रन्स बनेंगे उतना अच्छा। फिर टाइम देखे, कल चौथा दिन है, ऑस्ट्रेलिया जब बारी लेगा तो उनको तेज़ रन्स करने पड़ेंगे। ऑलमोस्ट मेरे ख्याल से ऑस्ट्रेलिया उनको एटलीस्ट हंड्रेड ओवर ज़रूर खिलाएगा अगर कल वो आते साथ आउट कर लेंगे तो। लेकिन जितना लंबा खेलेंगे उतना अच्छा होगा इंग्लैंड टीम के लिए। टेस्ट मैच बचाएं, फाइव ज़ीरो ना होने दें। ये टेस्ट मैच अच्छा मौका है। अगर जॉनी बेयरस्टो खेल गया, लंबा खेल गया, अगर पार्टनरशिप लग गई, जैक खेल रहा उसके साथ, तो मेरे ख्याल से फिर करीब करीब चले जाएंगे रन्स। लेकिन ऑस्ट्रेलियन टीम का पॉजिटिव माइंड है, वो हमेशा ड्रॉ की तरफ नहीं जाते, जीतने की तरफ जाते हैं और मौका बिल्कुल देंगे इंग्लैंड टीम को आउट करने का। और इंग्लैंड टीम पे डिपेंड करता है कि वो कैसे कितने रन्स करते हैं। और जैसे बॉलिंग में जैसे मिचेल स्टार्क ने बॉलिंग की है, ज़बरदस्त बॉलिंग की है, अनलकी रहा कल, जैसे जैक क्रॉली को आउट किया तो दो विकेटें ली हैं, और बोलैंडो ने दो विकेटें ली हैं, अनफिट हो गया था, बाहर चला गया था, एक विकेट ली है मिचेल स्टार्क ने और दो विकेटें ली है कमिंग्स ने। तो अच्छी बॉलिंग रही है और ज़बरदस्त बॉलिंग रही है। नेथन लायन ने बेन स्टोक्स को आउट किया, तो बॉलिंग ऐसी है आउट कर सकती है ऑस्ट्रेलियन टीम, जैसे उन्होंने तीनों टेस्ट मैच में आउट किए हैं, मैच जितवाए हैं। तो यही चीज़ अब देखनी पड़ेगी कि कल ऑस्ट्रेलियन टीम कैसे बॉलिंग करती है, कैसे रिस्पॉन्ड करती है। बड़ा ज़रूरी है ऑस्ट्रेलियन टीम को लंच से पहले आउट करना, फिर जाके क्या नाम है साठ सत्तर रन की, हंड्रेड रन की लीड मिलेगी तो उनको कम से कम टाइम मिलेगा बारी करने का। फिर डे ख़त्म होने से पहले वो एटलीस्ट दस पंद्रह ओवर ज़रूर खिलाएंगे, क्योंकि बैटिंग लाइन अप फॉर्म में नहीं है। तो बड़ी पॉजिटिव क्रिकेट खेलते हैं। लेकिन अच्छी चीज़ ये है कि जॉनी बेयरस्टो का हंड्रेड है, पॉजिटिव साइन है इंग्लैंड टीम की तरफ से। बाकी भी बैट्समैन थोड़े से रन्स कर देंगे, जैक क्रॉली, हसीब हमीद, फिर डाविड मिलान, जो रूट का पहला फेलियर है, लेकिन यह है कि क्या ज़बरदस्त बैटिंग कर रहा है, तो उसके भी रन्स हो जाएंगे तो अच्छा हो जाएगा इंग्लैंड टीम के लिए। एटलीस्ट फाइव ज़ीरो से बचेंगे, ये टेस्ट मैच बचा गए, फिर एक टेस्ट मैच तो जीतना चाहिए इंग्लैंड टीम को। ऐसी टीम है, ऐसी बॉलिंग है, जैसे आउट की है ब्रॉड ने, मेरे ख्याल से उसकी मेहनत रायगा नहीं जानी चा, जानी चाहिए और सपोर्ट करना चाहिए। और बैटिंग में कॉन्फिडेंस तो आया ये हंड्रेड करने का जॉनी बेयरस्टो का।